Hello friends, good evening, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जेबीटी वालों के लिए एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है। JBT commission के रिजल्ट के रिगार्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट्स निकल कर आए हैं। इसके साथ ही B.ed commission के एग्जाम के रिगार्डिंग भी और आउटसोर्स कर्मचारियों की पॉलिसी के रिगार्डिंग भी कुछ अपडेट्स निकल कर आए हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो के एंड में आपके लिए बहुत ही यूजफुल इन्फॉर्मेशन है, तो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो जेबीटी को लेकर जो है वो एक बड़ी खबर यह है कि जेबीटी का रिजल्ट निकालने के लिए आदेश जारी हो चुके हैं। सरकार ने कमीशन को रिजल्ट घोषित करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। आज बाकायदा शिक्षा सचिव की तरफ से ये आदेश दिए गए हैं और कहा गया है कि जेबीटी का रिजल्ट जो वर्ष 2019 से लंबित पड़ा था उसको जो है वो जारी कर दिया जाए। लेकिन बीएड के लिए एक दुख भरी खबर यह है कि जिन लोगों ने बीएड के एग्जाम जो है कमीशन के दिए थे उनका रिजल्ट फिलहाल होल्ड कर दिया गया है, उनका रिजल्ट अभी नहीं निकलेगा। इसके अलावा डीएलएड और टेट पास को ही नौकरी दी जाएगी, इस तरह का प्रावधान जो है वो आगे आने वाले समय में किया जा रहा है। 2019 से अभ्यर्थी जो रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे जेबीटी के, उनके लिए ये राहत भरी खबर है। लगभग चालीस हजार अभ्यर्थी हैं जेबीटी के प्रशिक्षु जिनको बड़ी राहत सरकार ने दी है और अब इनका रिजल्ट जो है वो कमीशन जारी कर दी, कर देगा। इसके साथ साथ बैच वाइज जो भर्ती है वो भी यहां पर शुरू हो जाएगी, जिसको लेकर अदालत के जो निर्णय थे उसको लेकर एडवोकेट जनरल ने अपनी राय सरकार को दी थी और उसमें कहा था कि भर्ती जो है वो बैच वाइज आधार पर सरकार यहां पर शुरू कर सकती है और इसीलिए कमीशन के रिजल्ट को घोषित करवाया जा रहा है ताकि उसके बाद यहां पर बैच वाइज भर्ती का जो क्रम है उसको निरंतर यहां पर आगे चालू कर दिया जाए। तो बड़ी राहत मिलेगी चालीस हजार जो अभ्यर्थी हैं, प्रशिक्षु हैं जेबीटी के, उनके लिए ये बड़ी खुशखबरी है। किए गए हैं आउटसोर्स पर कमेटी के गठन की बात हम आप सभी को पता है कि आउटसोर्स पर राज्य सरकार ने कमेटी का गठन कर रखा है, लेकिन उसकी सिफारिशें अब तक नहीं आई है। लेकिन इसके लिए भी एक बड़ी खबर यह है कि जो कमेटी यहां पर सरकार ने सब कमेटी इसके लिए बनाई है उसने लगभग अपनी रिपोर्ट तैयार कर दी है और इस सब कमेटी की रिपोर्ट को जो है वो विधानसभा सेशन के दौरान कमेटी इस पर बैठक करेगी और अपना पूरा जो फैसला है वो बजट से पहले पहले मुख्यमंत्री को उनके द्वारा सौंप दिया जाएगा। तो आपको बता दें विधानसभा सत्र के दौरान जो है वो इस कमेटी की बैठक होगी। ये बैठक जो है वो बुला ली गई है और इस बैठक में जो डाटा मंगवाया गया था विभागों से वो डाटा लगभग पहुंच चुका है और लगभग पूरा डाटा इनके पास पहुंच चुका है, जिसके बाद अब ये सब कमेटी अपना फैसला लेगी, अपनी सिफारिशें जो है वो सरकार को देगी और आउटसोर्स के मामले में जो है यहाँ पर बड़ा निर्णय आने वाले आने वाले दिनों में लिया जाएगा। हालांकि ये लोग स्थायी नीति की मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी स्थायी नीति को लेकर कुछ कुछ असमंजस भी यहाँ पर चल रहा है और इस असमंजस के चलते जो है वो काफी ज्यादा अभी चर्चा का माहौल यहाँ पर गरमाया हुआ है। स्थायी नीति अभी बनेगी या नहीं बनेगी, इसको लेकर कोई भी निर्णय फिलहाल नहीं हुआ है। तो बजट में कुछ ऐलान होगा, लेकिन सिफारिशों में क्या कुछ होगा उसकी भी हम आपको जानकारी जो है विस्तार से देंगे, क्योंकि विधानसभा का सत्र शुरू होने जा रहा है और अगले सप्ताह तक इसी सत्र के बीच में इस सब कमेटी की बैठक का आयोजन किया जाएगा, जिसकी अध्यक्षता खुद जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ठाकुर कर रहे हैं। तीन मंत्री इसमें और हैं जो सब कमेटी के मामलों पर यहाँ पर चर्चा करेंगे और अपनी सिफारिश जो है वो मुख्यमंत्री को भेजेंगे। और बजट घोषित होने से पहले यानी चार मार्च को मुख्यमंत्री बजट अपना यहाँ पर पढ़ेंगे, बजट घोषित करेंगे और उससे पहले जो है इस सिफारिशें सब कमेटी उनको दे देगी और बजट में कई बड़े ऐलान इस वर्ग के लिए किए जाएंगे। बात करेंगे हिमाचल।
तो फ्रेंड्स, इन एडिशन आपके लिए एक और इन्फॉर्मेशन है। अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Pariksha ऐप डाउनलोड कर सकते हो। Pariksha ऐप आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकती है। किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए टेस्ट सीरीज़, मॉक टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। Pariksha ऐप पर आपको हिमाचल प्रदेश में डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम के रिगार्डिंग स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। यहाँ पे आपको daily dose practice, current affair और साथ में टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है। आप कोई भी टेस्ट सीरीज़ या मॉक टेस्ट यहाँ पे बाय कर सकते हो, Like Naib Tehsildar, allied services, JOIT, HP police, Himachal Pradesh patwari, Himachal Pradesh cooperative exam and different different. For example, अगर मुझे एचपी पुलिस कांस्टेबल की अगर बाय करनी है सीरीज़ तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करोगे आपको अनलॉक कोर्स पे जाना है और आप इसको अनलॉक कर सकते हो। The price is two ninety nine but not need to pay two ninety nine. आपको ये कोड लगाना है lost, L O S T lost fifty, और आपको यही दो सौ निन्यानवे वाली सीरीज़ डेढ़ सौ रुपये में मिल जाएगी। At a very cheap price एक सौ पचास रुपये में मिल जाएगी। तो simply go to the Play Store and download this app. यहाँ पर आपको एचपी पुलिस के रिगार्डिंग सीरीज़ मिल जाएगी। आपको यहाँ पे जे ओ आई टी जिसका एग्जाम अभी अप्रैल में होने वाला है उसकी सीरीज़ भी अवेलेबल है। अगर आपने नायब तहसीलदार या अलाइड सर्विसेज की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए टीचिंग ऑफ महात्मा गांधी की सीरीज़ भी अवेलेबल है। तो सिंपली प्ले स्टोर पर जाइए, ऐप को डाउनलोड कीजिए और यहाँ से बाय कर लीजिए टेस्ट सीरीज़ या मॉक सीरीज़। आपको कोड यूज़ करना है एल ओ एस टी लॉस्ट और आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो पूरा पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, डेढ़ सौ रुपये में आपको सीरीज़ मिल जाएगी जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसके साथ ही आपको हमारे चैनल पे HP high court previous year question paper मिल जाएंगे, जेओ के रिगार्डिंग, जेओ की सैलरी स्ट्रक्चर और जेओ की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के रिगार्डिंग भी वीडियो मिल जाएंगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल पे विजिट करिए और जाके आप वीडियो देख सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना। Thanks for watching. जय हिंद, जय हिमाचल, God bless you all.